Hello hello friends, welcome to my lunch cooking blog. कैसे हैं आप सब? उम्मीद करते हैं आप सब बहुत अच्छे और मज़े में होंगे। तो आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ छोले की recipe. उम्मीद करती हूँ आपको बहुत पसंद आएगी। तो ये मैंने छोला ले लिया है जो कि भिगो लिया था मैंने आठ घंटे पहले और इसको बॉईल करने रख दिया है कुछ खड़े मसालों के साथ। दूसरी साइड में मैंने आधा किलो मैदा ले ली है, इसमें डाल दिया है खाने वाला नमक, सोडा, चीनी और इसमें डाल देंगे हम दही। हम लोग लगा रहे हैं डो भटूरे का, तो इसमें चाहिए दही। खट्टा हो तो कम डालिए और फ्रेश है तो ज़्यादा डाल सकते हैं आप। और इसमें डाल दिया थोड़ा सा रिफाइंड ऑयल। इसको मिक्स कर लेंगे अच्छे से मसलते हुए सारे मैदे में इसको हम मिक्स कर लेंगे। उसके बाद डालेंगे पानी और फटाफट से इसका एक मीडियम डो लगाएँगे, ना ज़्यादा गीला ना ज़्यादा सूखा, क्योंकि कुछ लोग क्या करते हैं बहुत गीला लगाते हैं तो वो बहने लगता है, पीछे पकता भी बहुत है। मतलब इसका डो बिल्कुल नॉर्मल लगाना है, मतलब रोटी से थोड़ा सा ज़्यादा मतलब ढीला। और इस तरह से हम रिफाइंड घी जो भी आपको लगाना है आप इस तरह से लगा लगा कर इसको चिकना करके रेस्ट पे रखेंगे। जितना रेस्ट पे रखेंगे उतने अच्छे भटूरे तैयार होंगे। और हाँ, इसको चिकना करके ही रखें, इसमें थोड़ा सा ऊपर रिफाइंड ऑयल या कोई भी चिकना लगा करके इस तरह से एक घंटे के लिए रख देंगे। तब तक के लिए हम लोग चलिए सब्जी की तैयारी कर लेते हैं। तो छोले की ग्रेवी बनाने के लिए हमने ले लिया है एक छोटा सा टुकड़ा अदरक का, चार टमाटर लिए हैं मीडियम साइज़ के, और हमने ली हैं तीन हरी मिर्च जो कि लाल हो चुकी हैं क्योंकि बहुत सारी मिर्ची ले आए थे ये, तो थोड़ा सा रेड हो गई हैं लेकिन बहुत तीखी हैं बहुत। तो मैं इसमें लाल मिर्च पाउडर का यूज़ नहीं कर रही हूँ। अब इसमें हम रफली चॉप कर लेंगे इस तरह से। इसलिए देखिए मैंने चाकू से नहीं काटा इसको, चाकू से काटने में वो तो हाथ बहुत छरछराते हैं बहुत ज़्यादा। इस तरह से कट कर लिया। अदरक देख सकते हैं। एक तरफ कढ़ाई चढ़ा देंगे, उसमें डाल देंगे रिफाइंड ऑयल, थोड़ा सा हींग, जीरा तड़कने के बाद इसमें डाल देंगे हम फटाफट से अपना टमाटर और मिर्च और अदरक का पेस्ट जो मैंने तैयार किया था कद्दूकस करके, और इसमें डाल देंगे तेज़ पत्ते, हल्दी पाउडर, और इसको हम अच्छे से मिक्स करेंगे। उससे पहले हम इस टाइम पे ही डाल देंगे इसमें छोले मसाले। उसके बाद फटाफट से इसको मिक्स करेंगे और सिम आंच पे इसको अच्छे से पकाएंगे जब तक तेल सेपरेट नहीं हो जाता। आप देख सकते हैं धीरे धीरे करके इसका तेल सेपरेट होने लगा। अब डाल देंगे थोड़ा सा नमक और छोले, और फटाफट से मैंने इसको पका लिया है। तो छोले तो मेरे बॉयल थे, तो देखिए कितनी अच्छी ग्रेवी बनी है, बहुत टेस्टी से छोले बन के तैयार हुए हैं, बिना लाल मिर्च के, बिना किसी गरम मसाले के। तो कैसे लगे आपको ये छोले की recipe? कुछ भी नहीं पड़ा है, सिंपल से सिर्फ छोले मसाले डाले हैं और कुछ नहीं।
तो छोले हमारे तैयार हो चुके हैं और रख देते हैं। अब हम चढ़ा लेते हैं कढ़ाई और फटाफट से उतारते हैं गर्मा गर्म भटूरे। और आटा देखिए, आप देख सकते हैं कितना ज़्यादा अच्छा हो गया है, फ्लफ़ी हो गया है, बिल्कुल खिंच रहा है। यही ऐसा ही चाहिए था हमें। और फटाफट से इसको बेलेंगे और तलेंगे। भटूरे हमारे बहुत सॉफ्ट बने थे, इस तरह से बनाएंगे ना बहुत सॉफ्ट बनेंगे। चलिए तल लेते हैं और आ जाइए, आप भी तैयार हो जाइए, प्लेटिंग करने जा रहे हैं हम छोले भटूरे की। तो ये देखिए हमारा Bhatura उतर चुका है। तो चलिए फटाफट से प्लेटिंग कर लेते हैं। आ जाइए आप और हम मिलकर खाते हैं गर्मा गर्म छोले भटूरे और साथ में अचार। प्याज भी कट कर देंगे अगर आप खाएंगे तो।
तो आ जाइए फ्रेंड्स, बन गया है छोले भटूरे। कैसे लग रहे हैं बताइएगा। बहुत ही सिंपल तरीके से मैंने बनाए हैं छोले और भटूरे, और साथ में है ये मिक्स अचार जो कि रेस्टोरेंट और होटल वाले देते हैं। तो बढ़िया से बन गए हैं छोले और भटूरे। तो प्लीज़ खाइए और खाकर एंजॉय करिए। तो चलिए सबको देकर आते हैं, फिर मिलते हैं अच्छे से न्यू वीडियो के साथ। आज की recipe पसंद आई होगी, पसंद आई तो लाइक करिएगा, चैनल पे न्यू है तो subscribe करके जाइएगा। इसी के साथ फिर मिलते हैं। Love you all, take care, bye bye.
Video अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक करके जाइएगा।